हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग ग्राफ के बारे में बात करेंगे। हम ग्राफ बनाते क्यों हैं? तो दो फिजिकल क्वांटिटी को इजीली कंपेयर करने के लिए हम ग्राफ बनाते हैं। वैसे दो फिजिकल क्वांटिटी के रिलेशन को समझने के लिए हम इक्वेशन की यूज करते हैं। जैसे अगर मैं लिखूं y is proportional to x, इसका यह मतलब है कि जिस तरीके से x धीरे धीरे बढ़ता जाएगा y भी बढ़ेगा, y is equal to two x, ये इक्वेशन है, एक फॉर्मूला आप कह सकते हैं। इसका एग्जाम्पल है, आप जानते हैं displacement is equal to velocity into time, इस तरह से लिख सकते हैं ना। सर इसमें तो तीन फिजिकल क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट भी है, वेलोसिटी भी है एंड टाइम भी है, लेकिन ग्राफ तो हम दो ही के बीच बनाते हैं। हाँ बेटा, तो बाय डिफॉल्ट तीसरे को हम कांस्टेंट मान लेते हैं इक्वेशन में। जिस दो के बीच में आपसे ग्राफ पूछा हम उसको कंसीडर करते हैं और थर्ड को हम कांस्टेंट मान लेते हैं। क्लियर है? तो ग्राफ बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? एक्सिस, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और ग्राफ एक दूसरे से रिलेटेड है। तो देखिए कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री यहां पे समझिएगा, ये मैंने एक्स एक्सिस प्लॉट किया, ये एक्स वाई एक्सिस प्लॉट किया। एक्स एक्सिस कहते किसको है? वो लाइन जो लेटा हुआ हो हॉरिजॉन्टल, और वो लाइन जो खड़ा है वर्टिकल। ये वर्टिकल लाइन है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है। ये दोनों जहां पे कट करते हैं, क्या करते हैं बेटा? कट करते हैं, उसको हम कहते हैं ओरिजिन। और एक्स एक्सिस में जिस तरीके से हम आगे बढ़ते चले जाएंगे, एक्स की वैल्यू इंक्रीज होगी, वाई की कांस्टेंट रहेगी। वाई एक्सिस का मतलब है वाई में जाने से वाई बढ़ेगा, एक्स में जाने से वाई नहीं बढ़ सकता। अरे ऊपर वाई एक्सिस ऐसे है तो धीरे धीरे ऐसे जाओगे तब तो वाई बढ़ेगा ना, आगे जाओगे तो, तो एक्स बढ़ेगा। तो देखो यहां पे हम यहां पे पहुंच गए थोड़ा चल के, तो हम इसको लेवलिंग करते हैं वन कॉमा जीरो। हमेशा कोऑर्डिनेट में पहले एक्स लिखते हैं फिर वाई लिखते हैं। तो एक्स की वैल्यू वन आई, लेकिन वाई में तो हम गए नहीं, तो वाई जीरो होगा। यहां पे देखिए यह है टू कॉमा जीरो, ये क्या हो जाएगा थ्री कॉमा जीरो। और अगर मैं वाई पे ऊपर जाऊं तो एक्स की वैल्यू क्या होगी? यहां पे एक्स की वैल्यू क्या थी बताओ? जीरो। अब मैं ऊपर गया तो वाई एक्सिस की वैल्यू बढ़ेगी, आगे जा ही नहीं रहा मैं, तो यहां पे क्या होगा zero comma one. Sir zero क्या लिखा आपने? एक्स की value zero comma two, zero comma three. और पीछे आ जाऊं बेटा, पीछे निगेटिव एक्स एक्सिस कहते हैं इसको, इसमें माइनस वन कॉमा जीरो, ये हो जाएगा minus two comma zero and etcetera. So नीचे नीचे निगेटिव वाई एक्सिस है, यहां पे अगर मैं आया तो इसको बोलते हैं negative y axis. Negative y axis नीचे जा रहा तो आई की कोऑर्डिनेट घटेगी। यहां पे हम लिखेंगे minus one comma zero, minus two comma zero. पहले इसको अच्छे से हम समझ लेते हैं। तो यहां पे एक्स एक्सिस का आप एक डेफिनेशन बना सकते हो, लॉजिकल सोचो तो। सर क्या x axis is a line where value of y is always zero. क्या जोरदार डेफिनेशन बनाया। देखो y की वैल्यू देखो zero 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 zero, मतलब x is x axis is a straight line, x axis is a straight line, straight line where where value of y is zero. जोरदार डेफिनेशन। सर इस तरीके से y axis का डेफिनेशन क्या होगा? Y axis is x straight line, straight straight line, टेढ़ा लाइन नहीं है ये, कर्व्ड नहीं है, स्ट्रेट है, straight line where value of x is zero.
क्लियर है ये? Value of x is zero. बहुत सुंदर डेफिनेशन बनाया मैंने। अगर आपको कहीं भी आप एक्स एक्सिस पे बैठो वाई की वैल्यू जीरो ही है, कहीं भी वाई एक्सिस पे जाओ एक्स की वैल्यू जीरो है। डन। अच्छा, अगर मैं कहूं आपको टू कॉमा थ्री को रिप्रेजेंट करिए, तो जैसे मैं कहता हूं टू कॉमा थ्री, तो एक्स की वैल्यू बोला मैंने टू और वाई की वैल्यू थ्री, तो एक्स में आप जाएंगे, अगर ये स्केलिंग किया हुआ है तो एक्स में एक बार जाएंगे फिर दो बार, तो एक्स ये टू हो गया, मतलब एक्स में टू जाना है और वाई में थ्री जाना है, तो वाई में ऊपर चढ़ेंगे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, इन दोनों लाइन को मिला देंगे, जहां कट करेगा मतलब कितना आगे, टू मीटर आगे, कितना ऊपर, थ्री मीटर ऊपर, ये हो गया टू कॉमा थ्री। बढ़िया यार। अच्छा, अगर मुझे मेरे से कहा गया minus one comma two, then minus one मतलब एक्स एक्सिस निगेटिव है, ये थर्ड एक्स एक्सिस निगेटिव है, ये माइनस वन कॉमा थ्री, ये थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस वन कॉमा थ्री। तो इस तरीके से अगर मैं एक्स और वाई दोनों की वैल्यू बता दूं तो आपको मिलेगा एक पॉइंट। क्या मिलेगा बेटा आपको? एक पॉइंट। देखिए ना, पॉइंट रिप्रेजेंट किया। Minus two comma minus three, minus two means x axis is minus two and minus three, दोनों निगेटिव है यहाँ पे देखो, ये माइनस टू और यहां हो जाएगा माइनस थ्री कॉमा जीरो, यहां और यहां ये पॉइंट मिलेगा, ये माइनस थ्री और ये minus two, minus two comma minus three. Clear है? चलो, तो अगर मैं आपको दोनों कोऑर्डिनेट बता दूं two comma four, four comma six, seven comma eight, तो आपको एक्स और वाई दोनों की वैल्यू पता है, तो एक पॉइंट मिलेगा एक्स और वाई दोनों की वैल्यू अगर पता है तो। अगर मैं कहता हूं y is equal to two, sir x बताओ, नहीं पता, लेकिन y to है, तो इसका मतलब यह हुआ कि यहां पे ग्राफ प्लॉट करिए पहले आप, यहां पे एक्स एक्सिस की वैल्यू लिखिए वन टू थ्री, आप जानते हैं यहां पे y zero है, यहां पे y की वैल्यू लिखिए वन टू थ्री, आप जानते हैं y axis पे x की वैल्यू जीरो होती है। अब मैं कह रहा हूं y is equal to two, sir x तो बताओ, नहीं पता, y to है, तो लॉजिकली सोचो x की वैल्यू ही नहीं कर रहा वो, वो कह रहा है y हमेशा टू रहेगा, x नहीं पता, x कुछ भी रखोगे y to है, y to है, y नहीं बढ़ेगा, y to है, x क्या है, x नहीं पता, y to है, y to fix है। सर ऐसे तो ये फिर y to मतलब y two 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 two, constant भी तो कोई चीज होता है। जैसे मान लो कि ओवर चल रहा, बॉल फेंकी जा रही, ओवर चल रहा, बॉल फेंकी जा रही, अब बैट्समैन है एकदम लल्लू राम, रन बना ही नहीं पा रहा, हर बॉल को डक कर रहा, रन बन ही नहीं रहा उससे, समझ लीजिए बॉल दिख ही नहीं रहा, हरभजन सिंह बॉल फेंक रहा अपना, दिख ही नहीं रहा उसको, है ना, तो बॉल दिख ही नहीं रहा तो रन बना ही नहीं पा रहा, तो रन कितना है, दो, ओवर एक हो गया, ओवर दो हो गया, ओवर तीन हो गया, ओवर चार हो गया, रन दो ही कांस्टेंट है। तो इसी तरह का देखो ग्राफ बनेगा, इसको हम बोलेंगे एक लाइन। अगर एक्स या वाई में से कोई एक वैल्यू मैं आपको बता दूं एक्स और वाई में से कोई एक वैल्यू मैं आपको बता दूं तो आप ये ग्राफ बनाएंगे, y is equal to two, y is equal to two, simple है। देखो ना, y fix हो गया, x कुछ भी रहेगा y fix हो गया, हमें x की वैल्यू नहीं पता, y पता, ये रहा टू, x टू पे y to है, x फाइव पे y to है, हमें नहीं पता, ठीक है ना। तो एक लाइन मिलता है, अगर मुझे x या y की कोऑर्डिनेट बता दो बस, तो हमें एक लाइन मिलेगा, और x और y दोनों बता दो तो हमें एक पॉइंट मिलेगा। क्लियर है ये बात? ठीक है सर, अब आगे चलते हैं। ये कंसेप्ट आप बहुत आसानी से सीख गए, इसमें कोई खास बात नहीं। अब यहां पे समझिएगा, ये मान लीजिए x एक्सिस है, ये y एक्सिस है, एक सिंपल सा straight line बना रहा हूं मैं। हम straight line के ग्राफ को पहले समझेंगे, कर्व को समझने से पहले हम straight line के ग्राफ को पहले समझेंगे। एक सिंपल सा लाइन बनाया मैंने, कहीं पे कोई रैंडम पॉइंट लेता हूं, इसका कोऑर्डिनेट लिखना है हमें, तो हमें पता नहीं है तो अननोन कोऑर्डिनेट को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, इसका कुछ एक्स होगा और वाई होगा। एक्स का मतलब क्या है सर? एक्स का मतलब है कि इस ओरिजिन से इसकी डिस्टेंस एक्स एक्सिस में एक्स है और वाई एक्सिस में वाई है, ऐसे लिख सकते हैं सर। अच्छा, मतलब ये तो फिर ट्रायंगल बन गया, ये straight line एक्स एक्सिस के साथ कुछ एंगल बना रहे थीटा, हाँ सर कह सकते हैं। तो क्या मैं यहां पे tan थीटा डिफाइन कर सकता हूं? Yes, tan theta is equal to perpendicular by base. Okay, अच्छा tan थीटा रिप्रेजेंट क्या कह रहा है, कर रहा है सर? tan थीटा रिप्रेजेंट कर रहा है परपेंडिकुलर की value with respect to base की वैल्यू। अगर ये थीटा मैं बढ़ाऊं, फील करो, फील करो, थीटा बढ़ाओ, थीटा को मैं ज्यादा कर देता हूं, थीटा बढ़ा देता हूं, इंक्रीज कर दिया मैंने, देखो एंगल थीटा, ये देखो एंगल बड़ा होगा अगर, और अब मैं यहां पे कोई पॉइंट लेता हूं एक्स कॉमा वाई, इसके लिए आप फील करना ध्यान से कि क्या इसका वाई ज्यादा इसके रिस्पेक्ट में एक्स कम है, हाँ यार, तो इसका tan theta y by x, tan theta की वैल्यू ज्यादा होगी या कम, तो थीटा बढ़ने पे tan थीटा बढ़ता है, हमें पता है। और वैसे भी tan थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो थीटा बढ़ाया तो देखो बाय डिफॉल्ट बेस कम हो गया और देखो हाइट ज्यादा है रिलेटिवली। अब बोलेंगे सर ये ज्यादा दूर लो जाके, हाँ ज्यादा दूर लो, हमेशा एक्स के रिस्पेक्ट में देखो वाई की वैल्यू ज्यादा आएगा, मतलब ये straight line ज्यादा ऊपर खड़ा हो गया। अच्छा straight line को लिटा दो, लिटा दो, straight line को लिटा दो, लेट जा तू साला, लेट जा। तो यहां पे जो एंगल बन रहा, कुछ भी बोल दो, अल्फा बीटा गामा थीटा कुछ भी बोल लो, ये अलग ग्राफ है, इनसे कंपेयर नहीं कर रहा मैं, मतलब इसको रिप्रेजेंट नहीं कर रहा, एक अलग ग्राफ बना है। यहां पे मान लो तुम अल्फा बोलते हो तो tan alpha is equal to, ये हो गया परपेंडिकुलर और ये हो गया बेस, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, है ना। अगर तुम कंपेयर नहीं कर पा रहे हो सर ये तो ऑलमोस्ट इसके जैसा लग रहा है, तो एंगल और थोड़ा कम करके विजुअलाइज कर लो, एंगल थोड़ा और कम के विजुअल कम करके विजुअलाइज कर लो। देखो ये एक बना लिया मैंने, ये बन रहा थीटा, तो ये हो गया आपका परपेंडिकुलर और ये हो गया आपका बेस, ये ट्रायंगल के लिए ही होगा। अब बताओ यहां पे tan थीटा परपेंडिकुलर मतलब ये y कोऑर्डिनेट और बेस मतलब x कोऑर्डिनेट, तो इसको बोलेंगे आप y कोऑर्डिनेट।
और इसको बोलेंगे आप x coordinate, y by x। इसमें बोलो tan theta की वैल्यू कम होगी क्योंकि y कम है बेस के रिस्पेक्ट में। अच्छा ठीक है, एक पॉइंट तो हमने अननोन लिया और दूसरा हमने ओरिजिन पे लिया था, क्या इतना फील आ गया आपको? दूसरा हमने ओरिजिन पे लिया था। अगर मैं इसी straight line में दोनों पॉइंट अननोन ले लेता हूं, क्योंकि हमें एक स्पेसिफिक वैल्यू की बात करी, हमें यह पता है कि जीरो कॉमा जीरो है, लेकिन हम अगर अननोन वैल्यू ले लें, अननोन मींस हम दो रैंडम वैल्यू के बारे में बात करते हैं। कोई ऐसा ग्राफ है, यहां पे कोऑर्डिनेट लेते हैं x1 comma y1 और यहां पे कोऑर्डिनेट लेते हैं x2 comma y2। y2 means what? Feel करो इस बात को, y2 means what? Sir y2 means यहां से लेकर के यहां के डिस्टेंस को हम y2 कह सकते हैं। देखो यही तो y2 है बेटा, देखो यही तो y2 है। अच्छा sir y1 means what? y1 इसको बोलेंगे, यहां से यहां के डिस्टेंस को हम y1 बोलेंगे। ये देखो यहां पे कोऑर्डिनेट y1 है, क्लियर है क्या? ठीक है सर। तो, तो यहां से यहां की लेंथ को हम क्या कह सकते हैं फिर? यहां से यहां की लेंथ को क्या कहेंगे सर? ये कंप्लीट पूरा y2 है क्योंकि वर्टिकल डायरेक्शन के डिस्टेंस को ही y coordinate बोलते हैं, और ये है आपका y1। तो ये जो डिस्टेंस है ये हो जाएगा आपका y2 minus y1। बहुत इजी है यार। और यहां से यहां की जो डिस्टेंस है, फील करिएगा इसको, यहां से यहां की जो डिस्टेंस है ये, ये आपका x2 और ये आपका x1। तो अब बताइए, अब मुझे बताइए कि ये डिस्टेंस कितना होगा। सर यही वाला तो डिस्टेंस है, ये तो डिस्टेंस है, देखो ना यहां से यहां तक पैरेलल ही तो ड्रॉ किया है। ये हो जाएगा आपका x2 minus x1, ये हो जाएगा आपका x2 minus x1। Clear है? अब ये straight line यहां से जितना एंगल बना रहा था तो सीधा है एकदम, यहां से भी उतनी एंगल बनाएगा। तो हम ओरिजिन को ना ले, कोई जनरलाइज दूसरी वैल्यू भी ले ले और यहां से tan theta की वैल्यू लिखें। तो हम क्या लिख सकते हैं सर? tan theta हमेशा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये लिखेंगे y2 minus y1 divided by x2 minus x1। इसको हम डेल्टा y से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। डेल्टा y का मतलब होता है change in y, and change हमेशा फाइनल माइनस इनिशियल लेते हैं, तो delta y by delta x कह सकते हैं। Change in y divided by change in x, मतलब y में चेंज कितना हुआ with respect to change in x। क्योंकि मैं इंटरेस्टेड किसमें हूं ज्यादा? y में। अगर तुम क्रिकेट देख रहे हो तो ज्यादा इंटरेस्टेड किसमें हो? रन में। ओवर तो बढ़ता जाएगा ना, ओवर तो एक, अच्छा तुम कभी पूछते हो कि अच्छा है बताओ इस मैच में कितने ओवर फेंके गए हैं, ओवर तो हमेशा 50 होते हैं, रन कितने हुए, तो ये इंटरेस्टेड है कितने ओवर में कितने रन हुए। तो तुम देखना चाहते हो रन कितना चेंज हुआ with respect to change in over. X Y कैसे चेंज होगा? एक्स के चेंज होने से। लेकिन हमें असल में किसमें इंटरेस्टेड है? वाई में इंटरेस्ट है। हमें किसमें इंटरेस्ट है? वाई में इंटरेस्ट। तो इसको हम कह सकते हैं relative change in y with respect to x. Relative, relative क्योंकि हम विथ रिस्पेक्ट टू एक्स देख रहे हैं। Relative change in y Change in y with respect to x. और इसी का हम दूसरा नाम देते हैं, किसका? टैन थीटा को। मतलब आज से तुम ये कह सकते हो, जैसे तुम जब क्लास में आए थे तो तुम्हारा नाम क्या था? सीता, गीता, बबीता, कुछ भी हो सकता है, है ना, बहुत सारे आयुष, प्रत्यूष, कुछ भी नाम हो सकता है। लेकिन मैं तुम्हें आज से क्या कह रहा हूं? रामलाल। हम, मैं रामलाल ही कहूंगा और हमेशा कहूंगा। तो क्या सर आपकी क्लास में आने के बाद बच्चों का नाम रामलाल हो जाता है? हाँ सर। क्यों हो जाता है? मेरी मर्जी है, मुझे अच्छा लगता है बोलने में, मुझे बोलना अच्छा लगता है। अच्छा सर, मुझे बाकी वर्ड्स बोलने में दिक्कत आती है, इसको बोलने में अच्छा लगता है, बस, और कोई रीजन नहीं है। तो बताओ सर क्या नाम दोगे? इसको हम कहते हैं slope. इसको हम एम से भी रिप्रेजेंट करते हैं। ये टैन थीटा ही है, हंड्रेड परसेंट टैन थीटा है। वर्टिकल बटा बेस, परपेंडिकुलर बटा बेस, चेंज इन वाई बटा change in x, change in y बटा चेंज इन एक्स, ट्रायंगल बनेगा। ये hundred percent, hundred percent, two hundred percent ही टैन थीटा है। मतलब ये अभी भी मैं slope बराबर टैन थीटा ही लिखूंगा, मैं कुछ और नहीं लिखूंगा। लेकिन इसी का दूसरा नाम हो गया है slope, इसी का दूसरा नाम हो गया है slope. तो slope को हम कैसे डिफाइन करते हैं? Y में कितना चेंज हुआ बट x में कितना चेंज हुआ। अगर y में बहुत चेंज है, बहुत चेंज है, बहुत है, मतलब y ज्यादा है x कम है, तो एंगल ज्यादा बनेगा, एंगल ज्यादा होगा, slope ज्यादा होगा, चेंज इन y ज्यादा है, change base change in x कम है, मतलब ऑब्वियसली बात है थीटा बढ़ जाएगा, tan theta बढ़ जाएगा तो slope बढ़ जाएगा। मतलब लाइन, straight line जितना खड़ा होता है slope उतना बड़ा होता है। straight line को हम सरल रेखा भी कहते हैं, तो हिंदी में पढ़ाते हैं। तो रेखा जितनी लेटी हुई होगी slope उतना कम होगा, रेखा जितनी खड़ी होगी slope उसका बढ़ता जाएगा। एकदम खड़ी रेखा का slope इनफाइनाइट हो जाता है। सर कैसे, सर कैसे? अगर मैं ये ग्राफ बनाऊं, अगर मैं ये ग्राफ बनाऊं, समझना बेटा अच्छे से, ये ग्राफ बनाया, ये ग्राफ है, सो ऐसा ग्राफ बन सकता है। हाँ ये सीधा बनाया ना मैंने, कहां बनेगा? फिजिकली सही है कि गलत, हम बात बात बाद में बात करेंगे। ग्राफिकली मैथमेटिकली ये सही है। तो एक्स एक्सिस से कितना एंगल बना रहा है सर? ये तो एक्स एक्सिस से 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। ओके, तो इसका slope क्या होगा? जब भी मैं slope पूछूं तुम समझना tan theta. मैं तुम्हें रामलाल बोलूंगा तो रामलाल ही नाम हो जाएगा क्या? घर वाले वही बोलेंगे क्या? घर वाले तो तुम्हारा नाम जो होगा वही बोलेंगे ना। तो मैं बोलूंगा रामलाल तू अपना नाम समझना, मैं बोलूंगा रामलाल तू अपना नाम समझना, मैं बोलूंगा slope तू tan theta समझना, मैं बोलूंगा slope तू tan theta समझना, तो मैं बोलूंगा slope तो लेकिन tan theta समझना, तो tan 90, और tan 90 हम कह सकते हैं अनडिफाइंड या very very large infinite slope. तो इनफाइनाइट slope का ग्राफ है। सर इसको फील करा के बताओ। हां कराऊंगा। ये इनफाइनाइट मतलब delta y by delta x infinite, मतलब y में भयंकर चेंज, एक्स चेंज हो ही नहीं रहा। Y में भयंकर चेंज, एक्स चेंज हो ही नहीं रहा। सर ऐसा तो रन क्रिकेट में नहीं बनता। हां नहीं बनता, जानता हूं मैं। तो क्रिकेट का ही ग्राफ होता है क्या? बस दुनिया में क्रिकेट ही है कि और कुछ भी है?
तो ये ऐसा ग्राफ बनेगा। अच्छा सर, फिर तो बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। अब मैं एक straight line ड्रॉ कर लेता हूं। ये straight line है, इसमें तीन पॉइंट बनाऊंगा मैं। एक पॉइंट है ये ए, एक पॉइंट है ये बी और एक पॉइंट है ये सी। slope कहां पे ज्यादा है? slope कहां पे ज्यादा है? ए पे कि बी पे कि रामलाल सी पे? सर यहां से एक्स एक्सिस से अगर मैं ये एंगल देखता हूं, मान लिए अल्फा है, ये straight line बीटा बना रहा और ये straight line सीधा आ, गामा बना रहा, तो ये एक्स एक्सिस से एंगल देखते हैं हम slope निकालने के लिए। और दूसरी बात, दूसरी बात कि सर ये point A, point B, point C सब पे एंगल तो सेम ही बनेगा, से तो दिख रहा है अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा, तो slope क्या होता है? Tan theta. तो slope वन पे, सॉरी ए पे, slope बी पे एंड slope सी पे सेम होगा। मतलब यहां पे कंक्लूजन ये निकलता है कि straight line बनाओ तो हमें वाई की, वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू थोड़ी ना देखना है, हमें slope देखना है। slope मतलब वाई कोऑर्डिनेट ना, slope मतलब tan theta. Slope means what? Slope means what? Ramlal means what? नाम अलग है लेकिन तू अपने आप को ही समझता है ना। Slope means what? Y coordinate ना, एक्स कोऑर्डिनेट ना, चेंज इन वाई बटा चेंज इन एक्स। तो यहां पे कहीं पे भी तुम एक ट्रायंगल बना के देखो, delta y with respect to delta x same मिलेगा। जिस प्रोपोर्शन में चेंज इन वाई का एक्स करोगे उसी प्रोपोर्शन में आपको चेंज इन वाई मिलेगा। तो यहां से एक कंसेप्ट निकल के आता है, slope of straight line, slope of straight line, straight line remains same, remains same, slope of a straight line remains same. हर जगह straight line का slope सेम रहेगा। क्लियर है ये बात? अच्छा, अगर मैं ये लाइन बना दूं ऐसा, एक straight line, दूसरा straight line, तीसरा straight line, पैरेलल रे बना दूं, पैरेलल straight line बना दूं, तो ये जितना एंगल बनाएगा ये भी उतना ही एंगल बनाएगा, ये भी उतना ही एंगल बनाएगा, तभी तो ये पैरेलल लाइंस हो जाएंगे। अगर मैं ऐसा बना दूं रामलाल, एक ये बनाया और एक ये बनाया, क्या ये पैरेलल लाइंस होंगे? नहीं, ये पैरेलल लाइंस नहीं होंगे। तो पैरेलल लाइंस का slope सेम रहता है क्योंकि parallel lines x axis angle same बनाएगा। Slope of graph A, straight line B, straight line C will be same. Slope of A is equal to slope of B is equal to slope of C होगा। क्लियर है? आइए यहां पे मैं y वर्सेस x एक्सिस में ये ग्राफ बनाता हूं। एक्सिस ग्राफ नहीं होता, एक्सिस तो स्टैंडर्ड है, y x बनेगा एक्सिस। ये ग्राफ बनाया मैंने, क्या straight line है? हां सर। ये एक्स एक्सिस के पैरेलल हो गया एकदम, इसका slope क्या होगा? तो आप slope मतलब समझना tan थीटा। बताइए कितना एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ? जीरो डिग्री। आगे एक्स एक्सिस और उसी के साथ लेट गया है, लेट गया। तो लेटे हुए आदमी में, मतलब लेटा हुआ आदमी एकदम मरा हुआ है, मरेलू आदमी है, कुछ कर ही नहीं रहा, एक्स में चेंज होए जा रहा, वाई में चेंज ही नहीं हो रहा, तो इसका slope क्या हो जाएगा? जीरो। टेन जीरो जीरो होता है, टेन जीरो क्या होता है? जीरो होता है, slope हो जाएगा जीरो। अच्छा, एक straight line मैंने ये बनाया वाई वर्सेस एक्स, ये अब इसका slope कितना होगा और कैसा होगा, इसके नेचर के बारे में बात करें तो हम ग्राफ हमेशा इधर से, आ, आ, एंगल हमेशा हम एक्स एक्सिस से ही देखते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए एंगल हम एक्स एक्सिस से ही देखते हैं। तो जब मैं एक्स एक्सिस से एंगल देखूंगा तो यहां पे साफ साफ देखिए, this theta is greater than 90 degree. Yes sir, this theta is angle greater than 90 degree. और हमेशा slope हम पॉजिटिव एक्स एक्सिस से ही देखते हैं, एंगल हमेशा पॉजिटिव एक्स एक्सिस से मेजर करके देखते हैं। तो इसका slope मतलब tan theta, और ये tan theta where theta is greater than 90 degree मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में चला जाएगा। tan theta की वैल्यू अगर 90 से ज्यादा तो टेबल बनाया था ना 180 डिग्री तक, बताइए क्या हो जाएगा, tan theta निगेटिव हो जाएगा, और tan theta को हम slope कहते हैं। वो straight line जो खड़ा होते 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 वर्टिकल उठते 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 उधर लेटने लग जाए <laughs> तो फिर क्या फायदा उठने का, <laughs> इधर से उठा उधर लेट गए तो फायदा क्या हुआ लेटने का, slope निगेटिव हो जाएगा उसका। तो देखो इधर ये straight line, बताओ इसका slope क्या हो रहा, slope क्या हो रहा, बढ़ रहा सर, बढ़ रहा सर, बढ़, ओ घटने लगा, घटने लगा, अरे slope क्या बढ़ रहा, बढ़ रहा, बढ़ रहा, बढ़ रहा, अरे बढ़ रहा, बढ़ रहा, बढ़ रहा, इनफाइनाइट हो गया। अब बताओ तो घट रहा, घट रहा, घट रहा, घट रहा, घट रहा, जीरो हो गया। जितना लाइन ऊपर उठेगा slope बढ़ेगा, जितना लाइन झुकेगा slope घटेगा। Slope मतलब tan theta, tan theta मतलब एंगल, <laughs> tan theta मतलब tan theta की वैल्यू, tan theta की वैल्यू थीटा कम करने से कम होती है, tan theta की वैल्यू थीटा करने से बढ़ाने से बढ़ाती है। और इधर से इधर जाऊंगा तो इधर से एंगल 90 से ज्यादा तो slope निगेटिव। अच्छा ऐसा झुकाते जाओगे तो निगेटिव में घट रहा, ऐसे झुकाते जाओगे तो निगेटिव में घट रहा, और फिर हो गया जीरो। निगेटिव में slope का मैग्नीट्यूड घट रहा। tan theta की वैल्यू याद करो, 90 के बाद धीरे धीरे घटते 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 उसका मैग्नीट्यूड निगेटिव में घटते घटते जीरो हो जाता है। tan 90 <clears throat> होता है इनफाइनाइट, और फिर tan वन एटी हो जाता है जीरो। ये टेबल याद करिए, वहां पे बनाया था मैंने, समझ में आया कि नहीं आया? अच्छा सर, अगर ऐसा मैं दो straight line बना दूं, ध्यान से देखिएगा, ऐसा दो straight line बना दूं, एक straight line मैंने ये बनाया, ठीक है सर बढ़िया, और एक straight line मैंने ये बनाया, ये बनाया, ओह ज्यादा स्ट्रेट हो गया ये, एक straight line मैंने ये बनाया और दूसरा वाला थोड़ा सा और टिल्ट कर देता हूं मैं, असल में थोड़ा सा फील लेने के लिए। एक straight line तो मैंने ये बनाया और दूसरा straight line मैंने ये बनाया। अब बताओ, ये एंगल बना रहा अल्फा, ये एंगल बना रहा बीटा, ये फर्स्ट और ये सेकंड, किसका slope ज्यादा है, किसका slope ज्यादा है? जो straight line जितना ऊपर उठेगा slope उतना ज्यादा होगा। तो आप बोलेंगे कि slope of first line is greater than slope of second line. बहुत ईजी है बेटा, कोई खास बात नहीं है। चलिए, तो straight line का slope आप सीख पा रहे हैं बहुत अच्छे से, slope ही समझाया मैंने, straight line का कोई इक्वेशन इक्वेशन नहीं समझाया मैंने अभी तक आपको, slope समझाया, ठीक है, क्लियर है, डन। अब आओ, मान लो कि मैंने यहां पे कुछ straight line प्लॉट किए और ये पैरेलल लाइन है। एक straight line ये प्लॉट किया, दूसरा straight line मैंने ये प्लॉट किया, तीसरा straight line मैंने ये प्लॉट किया। अच्छा सर बहुत सारे लाइन बना रहे हो आप, हाँ। अब बताओ slope किसका ज्यादा है? तो आपको पैरेलल लाइन का slope सर सेम होता है, मतलब slope हम फर्स्ट ए की बात करें या बी की बात करें या सी की बात करें, slope ऑफ ए बराबर slope ऑफ बी बराबर slope ऑफ सी, तीनों का slope सेम है। क्या तीनों का slope सेम होने से क्या तीनों ग्राफ सेम है? ये straight line एक ही है क्या? एग्जैक्टली तो सेम नहीं है। तो अगर मुझे slope बहुत सारे ग्राफ का बता दिया जाए और बोले कि सबका slope सेम है, तो क्या मैं समझूंगा सारे straight line सेम है? नहीं, slope सबका सेम है, एग्जैक्टली ये straight line सेम नहीं है। तो फिर क्या किया जाए? तो कुछ तो डिफरेंस हमें बताना पड़ेगा straight line में, और कुछ क्वांटिटी हमें पता करना पड़ेगा। तो मैं ध्यान से देखा तो मुझे ऐसा देखा कि यहां पे ये वाई एक्सिस, यहां पे ये वाई एक्सिस को पॉजिटिव में कट कर रहा तो इसको बोल देंगे प्लस सी। यहां पे वाई एक्सिस को ओरिजिन में कट कर रहा, मतलब इसको बोलेंगे जीरो सी, और इसको हम बोलेंगे माइनस सी। सर ये सी क्या है? ये सी है वाई की वैल्यू, जहां पे ये वाई एक्सिस को कट कर रहा है, वाई पे तो वाई एक्सिस की वैल्यू मिलेगी। अच्छा एग्जैक्टली वाई एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे एक्स की वैल्यू क्या होती है? जीरो। तो हम सी को ऐसे डिफाइन कर सकते हैं इंटरसेप्ट, और सिर्फ इंटरसेप्ट ही नहीं वाई इंटरसेप्ट, क्योंकि वाई एक्सिस को कट किया है। इंटरसेप्ट मतलब कट करना, तो वाई एक्सिस को जहां कट किया उसको हम कहेंगे इंटरसेप्ट। अब एग्जैक्टली इंटरसेप्ट की डेफिनेशन क्या होगी? तो इंटरसेप्ट की डेफिनेशन आप बना सकते हैं value of y at x is equal to zero. Mathematically यही डेफिनेशन बनाना, क्योंकि वाई एक्सिस पे अगर मैं यहां पे देखूं तो एक्स की वैल्यू क्या है? जीरो, और ऊपर बढ़ता चला जाऊं, मैं ऊपर बढ़ता चला जाऊं, एक्स की वैल्यू क्या रहेगी? जीरो। और ये straight line इस पॉइंट को कट कर रहा, तो यहां पे कोऑर्डिनेट लिखोगे तो ये होगा जीरो कॉमा प्लस सी, मतलब x जब जीरो है तो y की वैल्यू को हम कहेंगे इंटरसेप्ट। क्लियर है? ठीक है सर। तो अगर दो बातें पता चल गई तो straight line के बारे में सब कुछ पता चल गया। हाँ, इसका इंटरसेप्ट क्या जीरो, इसका इंटरसेप्ट क्या होगा निगेटिव। इसकी वैल्यू को लिखोगे तो क्या लिखोगे अच्छे से? अगर मैं इसकी वैल्यू को डिफाइन करूं, यहां पे कोऑर्डिनेट को डिफाइन करूं तो जीरो कॉमा माइनस सी। अब हमें straight line की कंप्लीट इंफॉर्मेशन पता चल गई। अब इसको हम इक्वेशन वाइज कैसे लिखें? तो straight line का इक्वेशन होता है y is equal to m x plus c. Sir इसको प्रूफ भी करेंगे क्या? नहीं, प्रूफ मैथमेटिक्स में पढ़ना है बेटा, <coughs> प्रूफ is not required. Sir इसको फील कैसे दिलाएंगे आप? अरे भैया फील दिलाएंगे, feel is required, proof is not required. कैसे फील होगा? तो सुनो, मैंने y को, c को क्या डिफाइन किया था? Value of y when x zero, इसमें रख दो, इसमें रख दो, x को जीरो रखो, y बराबर देखो क्या आ गया, और c आ गया। देखो ना, x को जीरो रखो, y बराबर क्या आ गया, c आ गया। अच्छा सर, अब मैं ऐसे सोचूं कि सर ये m क्या है, तो m है आपका slope. अच्छा ये slope है, इसका फील कैसे दिलाओगे सर? तो इसका फील दिलाऊंगा, यहां पे x की वैल्यू क्या है जीरो, और कोई भी आप यहां पे x कॉमा वाई ले लो, यहां पे बोलो क्या होगा, यहां पे होगा आपका कोऑर्डिनेट, ये वाला कोऑर्डिनेट होगा zero comma c, zero comma c. तो y में कितना चेंज हुआ, तो y में चेंज हुआ y माइनस सी, और x में कितना चेंज हुआ, तो ये x की वैल्यू जीरो और यहां पे x की वैल्यू है सिर्फ x। तो अब ध्यान से देखिए, तो y minus c is change in y बटा x is equal to tan theta, यही तो बनेगा ये परपेंडिकुलर बेस। तो फील आया कि नहीं है बताओ? आपको slope का भी कंसेप्ट समझ आया, और लेकिन ये समझना नहीं आपको, बस अब क्या करना है ये याद रख लेना है। y is equal to m x plus c. हमें straight line का ग्राफ या straight line प्लॉट करना है या straight line के ग्राफ के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए, तो दो ही इंफॉर्मेशन होती है, उसका इंटरसेप्ट और उसका slope. अगर y axis को, अच्छा सर x इंटरसेप्ट हमने क्यों डिफाइन नहीं किया, क्योंकि मैं इंटरेस्टेड y में हूं, x में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूं। y x पे डिपेंड कर रहा वो सही है, y x पे डिपेंड कर रहा वो सही है, लेकिन मैं अगर x पे इंटरेस्टेड होता तो मैं x का इक्वेशन बनाता ना। मैं हमेशा इक्वेशन किसकी बना रहा हूं, y की, क्योंकि मैं इंटरेस्टेड हूं y की वैल्यू में, मैं इंटरेस्टेड हूं रन में, रन कितना बना। अच्छा तुम पहले ये पूछते हो ओवर कितना हुआ और उसमें कितना रन बना, कि तुम ये पूछते हो रन कितना हुआ कितने ओवर में। समझ रहे हो ना कि किसके चेंज होने से कौन चेंज हो रहा, ओवर के चेंज होने से रन चेंज हो रहा, क्या रन के चेंज होने से ओवर चेंज होता है क्या? नहीं, रन के चेंज होने से ओवर चेंज नहीं होता। ये एक सिंपल इलस्ट्रेशन है समझने के लिए। क्लियर है बेटा? अब देखिए, अब डिफरेंट डिफरेंट straight line के कंसेप्ट को हम कैसे समझेंगे। मान लीजिए <coughs> यहां पे मैंने एक straight line बनाया, अब आपको बताना है इस straight line का इंटरसेप्ट और slope के नेचर, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं, नेचर, पॉजिटिव और निगेटिव, पॉजिटिव और निगेटिव। तो देखिए ये straight line y एक्सिस को पॉजिटिव में कट कर रहा, तो इसका इंटरसेप्ट हो जाएगा पॉजिटिव, जो भी वैल्यू आएगा इंटरसेप्ट की वैल्यू दो चार छह, ये पॉजिटिव रहेगा। और ये जो एंगल बना रहा थीटा वो 90 से कम है, तो जब एंगल एक्सिस से 90 से ज्यादा बन रहा होगा तो slope उसका होगा निगेटिव, और आप यहां पे कह सकते हैं कि इसका slope है निगेटिव। तो इस straight line के बारे में दो चीज पता चल गई, और हमें एंगल पता होता, जैसे थीटा 90 से ज्यादा 150 होता है, 135 होता है, 120 होता है, तो हमें एग्जैक्टली slope पता चल जाता और हमें इंटरसेप्ट पता चल जाता। देखो y is equal to m x plus c में ये straight line का ग्राफ है, इसका मतलब क्या है, y और x का relation. Different different x put करूंगा तो मुझे डिफरेंट डिफरेंट y पता चलेगा। सर एक straight line के ग्राफ के लिए c और m क्या होगा, कांस्टेंट, ये थोड़ी ना चेंज हो जाएगा। एक straight line प्लॉट किया, हां दूसरा straight line प्लॉट करेंगे तब ये चेंज होगा। इस straight line के लिए इसका जो इंटरसेप्ट होगा वो कांस्टेंट होगा और slope भी होगा तो कांस्टेंट होगा। X की वैल्यू क्या होगी, तो ये तो यहां पे x की वैल्यू कुछ और है, यहां पे कुछ और है, कुछ और है, कुछ और है। X की अलग अलग वैल्यू बताने पे y अलग अलग मिल जाएगा। इसी को कहते हैं straight line का इक्वेशन। इक्वेशन है straight line का, इक्वेशन ऑफ straight line. यहां पे <clears throat> x की different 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 value रख सकते हैं तो y की डिफरेंट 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 वैल्यू मिलेगी। हमें ना तो x फिक्स पता है ना y फिक्स पता है। हाँ हमें यह पता है कि ग्राफ कैसा बनेगा, क्योंकि एक straight line के लिए दो चीजें तो कांस्टेंट होगी, उसका इंटरसेप्ट और slope. जब मैं ये ग्राफ बनाऊं तो आप तुरंत देख के बताइए कि इसका इंटरसेप्ट और slope कैसा है। बताइए बेटा, ये निगेटिव वाई को कट कर रहा है और इसका एंगल थीटा से ज्यादा है, तो सिंपल सी बात है, इसका slope निगेटिव और इंटरसेप्ट भी निगेटिव, slope भी निगेटिव और इंटरसेप्ट भी निगेटिव। बहुत आसान है बेटा, ये कोई खास बात नहीं है। चलिए फटाफट ये बताइए बेटा, ये बताइए, ये बताइए। तो इसका intercept positive and theta is less than 90 degree, slope is also positive. Slope मतलब समझते हो ना, थीटा ना, slope मतलब tan theta, slope means tan theta, nothing, slope means nothing, tan theta only, tan theta, बस tan theta. चलो चलो रामलाल, ये ग्राफ का नेचर बताओ। तो तुम तुरंत से कहोगे सर ये तो बहुत इजी है, यहां पे थीटा 90 से कम बन रहा है मतलब slope पॉजिटिव है और इंटरसेप्ट निगेटिव है, और यही चार पॉसिबल straight line के ग्राफ हो सकते हैं। नेचर चार कोऑर्डिनेट है ना, तो चार कोऑर्डिनेट को कट करता हूं, यही चार ग्राफ बनेंगे। तो ऐसा नहीं कि कुछ भी वेरिएशन हो सकता है, यही चार पॉसिबल वेरिएशन है। तो सर इस पर सवाल कैसे पूछे जाएंगे, सवाल physics में इसका एप्लीकेशन कैसा होगा, सवाल कैसे पूछे जाएंगे? सवाल बहुत सिंपल होगा <clears throat> कि बहुत सारे कुछ ग्राफ होंगे straight line के, उसमें x की डिफरेंट वैल्यू पे y डिफरेंट प्लॉट करना होगा, या इक्वेशन गिवन होगा हमें ग्राफ प्लॉट करना है। जैसे like y is equal to root three x plus four. अब हमें ग्राफ प्लॉट करना है, तो ग्राफ प्लॉट करने के लिए हम इसका straight line के स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करेंगे, mx plus c, that's it. C is equal to four and m means tan theta is equal to root three. अब थीटा क्या होगा, अगर tan theta रूट थ्री है तो कितने एंगल पे tan theta की वैल्यू रूट थ्री होता है, 60 डिग्री पे, hence theta is equal to 60 degree. अब देख रफ्तार में graph, intercept positive plus c positive, intercept plus चार है और थीटा क्या है 60 डिग्री, ये ग्राफ बनेगा। क्लियर है बेटा, अच्छे समझ आया? नहीं, गलत है ये सर, समझ तो आ रहा था लेकिन अचानक से आपने गलत बोल के कंफ्यूज कर दिया। हाँ ये सही है सर, ऐसे कैसे? देखो बेटा एंगल देखो, देखो 60 डिग्री और ये कट कर रहा 4 पे, ऐसा ग्राफ बनेगा, ऐसा ग्राफ बनेगा। अगर ये दोनों चीजें पता है तो x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू पुट करके y आप निकाल सकते हैं, y आप निकाल सकते हैं। कई बार आपको straight line का ग्राफ बना हुआ मिलता है। क्या होता है बेटा, straight line का ग्राफ बना हुआ मिलता है, ये straight line का ग्राफ बना हुआ होगा, ऐसा बना हुआ है, ये y है, मान लीजिए x है, ये यहां पे 20, ये 4 है, कुछ भी वैल्यू है। अब आपको इक्वेशन लिखना है, चलिए साहब अब आपको इक्वेशन लिखना है। अब तो सर ये बड़ा प्रॉब्लम है, हम slope निकालने के लिए तो ये एंगल लेते हैं, यहां से slope डिफाइन होता है tan थीटा, लेकिन अब एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे तो एंगल पॉजिटिव लेते हैं और क्लॉकवाइज जाएंगे तो एंगल निगेटिव लेते हैं। अब कौन सा निकालना आसान है, ये एंगल या ये एंगल? तो ये निकालना आसान है सर वैसे तो देखा जाए, क्योंकि अगर ये अल्फा है तो ये एंगल भी अल्फा होगा। हम यहां से tan अल्फा बड़ा आसानी से लिख सकते हैं, tan अल्फा हो जाएगा ये परपेंडिकुलर 20 बाई बेस 4, तो ये हो जाएगा सर 5।
लेकिन हमने ये जो एंगल लिया है ये जा रहा है फोर्थ क्वाड्रेंट में, या हम ऐसे कहें कि ये एंगल हमें माइनस अल्फा लेना चाहिए क्योंकि निगेटिव है, तो यहाँ पे slope आपका निगेटिव आ जाएगा। टैन थीटा, हमेशा ये एंगल से हम slope डिफाइन करते हैं, तो टैन थीटा हो जाएगा माइनस वन, दैट्स इट। सर नहीं आया समझ में, मैं समझ सकता हूँ, मैं समझ सकता हूँ। चलो एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, हमें टैन अल्फा हमारे लिए निकालना आसान है, लेकिन हमें चाहिए थीटा। हम लिखेंगे टैन थीटा, हम क्या लिखेंगे? Tan theta. Slope तो इसी को कहते हैं ना। अच्छा, इस थीटा को हम क्या लिख सकते हैं? सर आप थीटा को लिख सकते हो, ये पूरा एंगल होगा 180 डिग्री। हाँ, 180 डिग्री से अल्फा घटा लो, हाँ, तो टैन थीटा को मैं लिख सकता हूं 180 डिग्री माइनस अल्फा, यही तो टैन थीटा है। देखो ना, ये अल्फा मैंने एज्यूम किया था, हमें ये आसान है निकालना इसलिए हमने एज्यूम करके निकाल लिया। अब ये tan 180 डिग्री है, आपको बताया था ये horizontal line 180 degree function change नहीं करता है, तो टैन को टैन में रहने देगा। हाँ सर, टैन को टैन में रहने देगा। और ये जा कौन से क्वाड्रेंट में रहा है? सेकंड में। देखो ना, tan 180 minus alpha second quadrant में जा रहा है। यहां से देखना ये एंगल कौन से क्वाड्रेंट में है? सेकंड क्वाड्रेंट में है। 180 में से अल्फा कम किया, सेकंड क्वाड्रेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। अल्फा तो लेस देन 90 ही है। सेकंड क्वाड्रेंट में टैन थीटा क्या होता है? निगेटिव, तो माइनस टैन थीटा, सॉरी ये अल्फा है, माइनस टैन अल्फा, मतलब tan theta is equal to minus tan alpha. Tan alpha की वैल्यू हमने कितनी निकाली सर? 5, तो हम यहाँ पे लिख देंगे माइनस फाइव। बताओ, तो tan theta is equal to minus five आ जाएगा। कौन सा इजी था समझना? हाँ, आप अगर <clears throat> यहां से जाके एंटी क्लॉकवाइज जाके एंगल निकालते हो वही slope डिफाइन करेगा, लेकिन अगर आप क्लॉकवाइज जाके निकाल ले straight line, तो वो भी एक्स एक्सिस से एंगल देखा है ना, एक्स एक्सिस से ही तो एंगल देखा है ना। अगर आप क्लॉकवाइज जाके निकालेंगे तो उस एंगल को लेंगे आप पॉजिटिव, और आप एंटी क्लॉकवाइज जाके निकालेंगे तो इस एंगल को लेंगे निगेटिव, तो ये tan माइनस अल्फा आ जाएगा। Tan minus alpha is equal to minus tan alpha, तो ये आपका माइनस पांच आ जाएगा। सिंपल सही बात है। तो हमें तो slope निकालना है, आसानी से कैसे निकलेगा बताओ? हम बार बार ये यूज करेंगे या हम सिंपल देखेंगे कि सर ये देखो एक्स एक्सिस से जो एंगल बना रहा है ये 90 से ज्यादा बन रहा है, एक्स एक्सिस से जो एंगल बन रहा है वो 90 से ज्यादा बन रहा है। तो एक काम करो, हमें पता है slope तो निगेटिव होगा, तो यहां से slope लिखो, उसको माइनस लिख दो। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि कभी भी ऐसा ग्राफ बना हो ना, तो सिंपल ये देखो कि यहां से एंगल लेंगे तो अपन पॉजिटिव ले लेंगे और निगेटिव एक्स एक्सिस लेंगे तो अपन slope निगेटिव लिख लेंगे, दैट्स इट। अगर हमें पता है कि इसका slope निगेटिव होना है तो हम पीछे से एंगल ले लेंगे और slope निगेटिव लिख देंगे, ये निकाल लेंगे। क्योंकि आप देखिए ना, यहां से tan alpha is equal to होता है tan eighty minus, tan theta is equal to होगा tan 180 माइनस अल्फा, और tan 180 minus alpha is minus tan alpha. बहुत ईजी है, माइनस टैन अल्फा, ये बहुत आसान है बेटा, घबराने की बात यहां पे नहीं है। अच्छा, एक थ्योरम आता है, if two straight line is perpendicular to each other, if two straight line is perpendicular to each other, then proof product of their slope must be minus one. देखिए ऐसा ग्राफ बनता है y और x axis के बीच में दो, एक ग्राफ मैंने ये बनाया और एक ग्राफ ये बनाया। ये कहा कि 90 डिग्री है बेटा, ये two straight line is perpendicular to each other, then proof their product of slope is minus one. मान लो ये एंगल हमें नहीं पता था, थीटा मान लेते हैं लेट, तो ये थीटा ये 90, तो ये एंगल हो जाएगा 90 प्लस थीटा। तो जब हम इसका slope लिखेंगे तो m1, m1 is equal to होगा tan theta और m2 हो जाएगा tan 90 प्लस थीटा। और देखो 90 डिग्री फंक्शन को चेंज कर देता है, तो ये हो जाएगा आपका minus cot theta, second quadrant में जा रहा है माइनस कॉट थीटा, ये आ गया m2। m1 into m2 is equal to tan theta and minus of cot theta, ये कट के आ जाएगा माइनस वन, क्योंकि tan theta one upon cot theta होता है, तो tan को वन अपॉन कॉट रखेंगे, कॉट से कॉट कैंसिल होगा, यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका माइनस वन। समझ में आया? तो ये सारे हमने बात की straight line के ग्राफ के बारे में, बहुत सिंपल रिप्रेजेंटेशन है। अब हम बात करेंगे अगर इक्वेशन कुछ ऐसा है y is equal to one upon x, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू x आ रहा, जैसे सामने सामने y हो तो इसको हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कहते हैं। अगर फॉर्मूले में कोई फिजिकल क्वांटिटी वन डिवाइडेड बाय में नीचे आ जाए तो इसको हम इनवर्सली प्रोपोर्शनल कहते हैं, इसको कह सकते हैं इनवर्स रिलेशन। Inverse relation. सर इसका ग्राफ कैसा बनेगा, फिर हमें तो ये दिक्कत आएगी समझने में। नहीं बेटा देखिए, हमें इतना तो पता है कि x बढ़ाने पे y क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो हम एक काम करेंगे, x को जीरो से लेके धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे और y की वैल्यू निकालेंगे। अगर मैं x को एग्जैक्टली जीरो रख दूं, एग्जैक्टली जीरो रखूं, तो वन अपॉन जीरो को हम कहते हैं very infinite, in fact is not defined, in fact not defined. तो आप कह सकते हैं नॉट डिफाइंड या very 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 large number, लेकिन किसके कंपेयर में लार्ज नंबर, दो चार दस छह के कंपेयर में, जहां पे tan थीटा की वैल्यू आती है वन रूट थ्री, इन सब के कंपेयर में वेरी लार्ज। कंपेरिजन करोगे तो किसके टर्म्स में करोगे, समझ में आया कि नहीं है? तो जीरो के टर्म्स में कंपेयर करो तो जीरो के टर्म्स में 500 बहुत लार्ज होता है, तो आप यहां पे इनफाइनाइट लिख सकते हैं। Infinite itself is not defined, very very large number is not defined, very large तो कुछ भी हो सकता है। तो वेरी लार्ज यहां पे किसके कंपेयर में, तो जीरो पुट किया ना, तो जीरो के कंपेयर में वेरी लार्ज मतलब 500, 1000, 2000, 5000 ऐसा लिख सकते हैं। अच्छा अगर मैं वैल्यू लिखूं 0.5 तो ये क्या आ जाएगा सर, ये आ जाएगा आपका 2, यस। अच्छा वैल्यू लिखूं मैं अगर 0.25, पहले 0.25 लिखता हूं, 0.25, तो बताइए क्या हो जाएगा सर, ये 4 होगा। सर कैसे, तो 0.25 <laughs> बताया था ना वन अपॉन फोर होता है, तो यहाँ पे जब 0.25 रखूंगा तो यहाँ पे नीचे रखूंगा, ये वन अपॉन फोर तो फोर ऊपर। अच्छा 0.5 तो यहाँ पे रखूंगा पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव मतलब वन बाई टू, टू ऊपर चला जाएगा तो y की वैल्यू टू आएगा। अच्छा वन रखो तो, तो यहाँ पे सर अगर वन रखोगे तो वन ही आएगा, है ना। और सर अगर यहाँ पे टू रखते हो तो पॉइंट फाइव आएगा, देखो ना टू नीचे पुट करना है। और अगर यहाँ पे आप फोर रखते हो तो पॉइंट जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा। ध्यान से देखो मैं एक्स को ग्रेजुअली इंक्रीज कर रहा हूँ तो वाई डिक्रीज कर रहा है। अब यहाँ पे प्लॉट करते हैं, जैसे मैं लेता हूँ वैल्यू जीरो, तो जीरो पे तो बहुत इन्फाइनाइट होगा, मतलब यहाँ पे जीरो या जीरो के आसपास लूंगा ना तो वाई बहुत लार्ज होगा, मतलब यहाँ पे आएगा।
जीरो तो हम डिफाइन ही नहीं कर सकते, बहुत लार्ज होगा। अगर मैं यहाँ पे जीरो पॉइंट टू फाइव रखूँ तो ये चार के बराबर आएगा, तो बहुत लार्ज ही तो हुआ। अब जब मैं पॉइंट फाइव रखूंगा ये जीरो पॉइंट टू फाइव हो गया। अब जब मैं पॉइंट फाइव रखूंगा, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव का मतलब हो गया ये आएगा टू, मतलब यहां से आधा पे आएगा टू, पॉइंट फाइव का मतलब ये टू, तो एक ये मिलेगा एक ये मिलेगा। अगर वन रखूंगा तो ये भी आएगा वन, तो ये मिलेगा। अगर मैं टू रखूंगा तो ये पॉइंट फाइव आएगा, तो इसको मैं अगर टू रखता हूं तो यहाँ पे पॉइंट फाइव, ये देखो जीरो पॉइंट फाइव आएगा। अगर मैं फोर रखता हूँ तो ये जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा। अब मैं फोर से इंक्रीज करके अगर टेन रखता हूँ तो जीरो पॉइंट वन हो जाएगा, ट्वेंटी रखता हूँ तो जीरो पॉइंट जीरो टू हो जाएगा, मतलब बहुत कम होता जाएगा। तो ग्राफ कुछ इस तरह का बनेगा। देखो मतलब हमें इस ग्राफ का कुछ नाम भी देना पड़ेगा कि हाँ इसको हम कहते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। कई बार इसको सिर्फ हाइपरबोला से रिप्रेजेंट कर देते हैं, लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक ग्राफ है। जब y और x सामने सामने होगा और simple y is proportional to x, simple relation होगा तो straight line बनेगा। और straight line में दो चीजें आपको इंपॉर्टेंट पता होनी चाहिए कि उसका slope हमेशा कांस्टेंट रहता है और कुछ इंटरसेप्ट होगा पॉजिटिव या निगेटिव। slope कांस्टेंट में पॉजिटिव या निगेटिव कुछ भी आ सकता है। ये जब y is inversely proportional to x होगा, सर physics में ऐसा कहां हो सकता है? physics में एग्जांपल बता तो बहुत सिंपल सा, frequency is equal to one upon time period. अच्छा हाँ सर, टाइम पीरियड बनाने से फ्रीक्वेंसी कम होगा, ये आपने नाइन्थ क्लास के साउंड में पढ़ा होगा। अरे हाँ सर बिल्कुल। तो यहाँ पे एफ और टी के बीच कैसा ग्राफ बनेगा? जब ये नीचे होना बेटा, नीचे चला जाए तो ग्राफ हमेशा रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक बनता है, ऐसा ऐसा ही तो बना है, frequency versus one upon time. तो कुछ ऐसे रिलेशन है, कुछ ऐसे रिलेशन है जैसे एस बराबर यू टी, तो वहां पे तो टाइम और यू सामने सामने है, सिंपल दोनों का पावर वन है, तो सिंपल straight line बनेगा। लेकिन अगर ग्राफ में नीचे आ जाए कोई वैल्यू तो इस ग्राफ आ, ये बनेगा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। बहुत आसान है क्या बेटा? बहुत ईजी है। अच्छा सर नीचे अगर मैं ये ले लूं y is equal to one upon x square, तो भी ग्राफ रेक्टेंगुलर हाइपरबोला ही जैसा ही बनेगा। सर फिर दोनों में फर्क क्या पड़ेगा? तो फर्क क्या पड़ेगा देखना बेटा, ये थोड़ा सा मैथमेटिक्स का पार्ट है, बुद्धि लगेगा थोड़ा सा, घबराना नहीं। अगर मैं लिखता हूं y बराबर x और y बराबर वन अपॉन एक्स स्क्वायर और x को धीरे धीरे बढ़ाऊं तो किसमें y जल्दी घटेगा? ये पावर डबल होने से, जैसे एग्जांपल ले लो, मैं टू रखता हूं तो टू रखूंगा तो दो का होल स्क्वायर one upon four, one upon four का मतलब जीरो पॉइंट टू फाइव हो गया। और अगर वन अपॉन एक्स होता तो सिर्फ पॉइंट फाइव ही आता। तो y is equal to one upon x square कहने से y और तेजी से घटेगा, y और जल्दी घटेगा, उसका ग्राफ थोड़ा सा और शार्प होगा। तो अब घटे नेचर तो ऐसा ही बनेगा। तो फिर हम कैसे डिस्टिंग्विश करेंगे? तो आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं जब दोनों एक साथ बना होगा तो, दोनों एक साथ बना होगा तो, तो आप कहेंगे सर यहां पे कट कैसे किया? <clears throat> सुनिएगा ध्यान से, जो x is equal to one के बाद का नेचर और x is equal to one से पहले का नेचर थोड़ा अलग होता है। कोई नंबर अगर x से बड़ा है उसका स्क्वायर करूंगा तो और बड़ा होगा, कोई नंबर x से छोटा है उसका स्क्वायर करूंगा तो और छोटा होगा। समझ में आया कि नहीं है? तो तुम्हें ये पार्ट देखना ही नहीं है, मेरी बात मानो, कुछ भरोसा करो, तुम्हें ये पार्ट देखना ही नहीं है। x is equal to one पे तो दोनों सेम होगा, उसके बाद जो जल्दी घट गया वन अपॉन एक्स स्क्वायर का, और जो धीरे धीरे घटा वन अपॉन एक्स का। नीचे पावर जितना ज्यादा होगा ग्राफ उतना ज्यादा नीचे झुकेगा। और हमें इसके बाद देखना है, बस हमें इसके बाद ही देखना है, पहले का नेचर हमें नहीं देखना। एग्जाम्पल, अगर रिलेशन में y is equal to x square हो तो ये ग्राफ straight line ही होगा, ऑब्वियस सी बात है। Y is not proportional to x, यहां पे x का पावर टू हो गया। हाँ, y हमेशा x के फॉर्मूले में डिफाइन करेंगे। तो अगर ऐसा कहीं रिलेशन हो root y is equal to x, कोई कांस्टेंट भी मल्टीप्लाई होगा टू फोर थ्री तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, टू मान लो टू एक्स, तो हमें घबराना नहीं। हमें क्या करना है पता है? हमें क्या करना है कि रूट को उधर ले जाना है, इधर रूट का उधर स्क्वायर हो जाएगा। कई युगांडा वासी को यह भी नहीं पता होगा, इधर का रूट उधर स्क्वायर हो जाएगा, तो y is equal to हो जाएगा ये four x square. If this y is equal to four x square, तो ये रिलेशन इक्विवेलेंट तो है। हमें कांस्टेंट से तो कोई फर्क नहीं पड़ता इतना ज्यादा। <clears throat> यहाँ पे कांस्टेंट का मतलब है मेन तो x के चेंज होने से y का वेरिएशन देखना है, ठीक है ना। तो देखो ग्राफ कैसा बनेगा। सर पिछले वाले ग्राफ में आपने slope नहीं बताया। हाँ, तो एक चीज समझ लीजिए कि इसका slope कांस्टेंट नहीं है क्योंकि straight line नहीं है। तो सर इसका slope है कैसा, वो अभी slope का वेरिएशन हम डिस्कस करेंगे, उसके लिए आप चिंता मत करिए। जैसे मान लीजिए x है, ये y है, तो यहाँ पे इसकी वैल्यूज पुट करें अगर अपन, तो यहाँ पे अगर जीरो पुट करें तो y zero होगा, x को वन पुट करें तो y one होगा। अच्छा, x को अगर मैं माइनस वन पुट करूं तो, तो ये स्क्वायर है ना, माइनस रखेंगे तो भी पॉजिटिव हो जाएगा। x को दो रखूंगा तो ये चार आएगा और माइनस दो रखूंगा तो भी चार आएगा। तो ये बड़ी अजीब बात हुई कि x पॉजिटिव दो पे भी फोर और x निगेटिव दो पे भी y four होगा। तो इसका जब ग्राफ प्लॉट करेंगे तो y वर्सेस x का ग्राफ ये ऐसा मिलेगा। इसको बोलते हैं अपवर्ड ओपनिंग parabola, ऊपर की तरफ खुला हुआ parabola. देखो क्या है, ये straight line नहीं है, ये straight line नहीं है। तो आपको क्या याद रखना है, देखना कि y अकेला रहेगा, पावर में हमें y पे कभी देखना नहीं, y को हम अकेला रखेंगे, y का रिलेशन x में देखना होता है। तो अगर इधर रूट है तो उधर ले जाएंगे या उधर स्क्वायर है तो उधर ही रहने देंगे। अब देखेंगे कि यहां से कंपेयर करेंगे, ऐसा ग्राफ कब बनता जब y बराबर x होता, और ऐसा ग्राफ कब बनेगा जब y का पावर स्क्वायर होगा। तो जैसे ही x का पावर जितना बढ़ता जाता है ग्राफ ऊपर उठता जाता है। इसका मतलब सर x का पावर घटेगा तो ग्राफ नीचे झुकेगा, हाँ ऐसा बनेगा y is equal to root x का ग्राफ। वो मैं अभी फील कराऊंगा आपको। तो बड़ा आसान है, अगर y में पे कुछ है तो थोड़ा सा समझना, क्योंकि तुम्हें आगे मैथमेटिक्स में भी ऐसी कैलकुलेशन करना पड़ेगा। हमें y के पास जो कुछ भी है ना, y का स्क्वायर है या फोर वाई है कुछ, उसको उधर ले जाना पड़ेगा, तभी हम ग्राफ सही से बना पाएंगे। हमें y का रिलेशन देखना x के टर्म में, तो y का रिलेशन हम पहले x के टर्म से बनाएंगे, फिर y को हम पुट करते हैं ये y axis पे और x को यहां पुट करेंगे। मेन फॉर्मूले में देखेंगे कि x का पावर क्या है। x का पावर अगर वन है तो ग्राफ straight line, x का पावर वन से ज्यादा हुआ तो ऊपर उठेगा, x का पावर जितना ज्यादा ग्राफ उतना ऊपर, x का पावर जितना कम ग्राफ उतना नीचे। बहुत ईजी है बेटा, बहुत ईजी है। सर इसके slope के बारे में भी बात करोगे? हाँ बिल्कुल करेंगे, slope के बारे में तो जोरदार बात करेंगे। अब मेरा slope समझाने का तरीका बिल्कुल अलग है। देखो वैसे जनरली जो जिस तरीके से slope समझाया जाता है किताबों में, वो भी मैं आपको एक बार समझाता हूं। सर कैसे समझाया जाता है? यहां straight line नहीं है तो slope वेरिएबल है, तो हम क्या करेंगे, यहां पे जाके एक यहां पे जाके समझिएगा बेटा, हां यहां पे जाके हम टेंजेंट प्लॉट करेंगे। यहां पे मान लो मैंने एक टेंजेंट प्लॉट किया, ये देखना बेटा, टेंजेंट प्लॉट किया, ये टेंजेंट प्लॉट किया, ऐसे देखो। अब हमें यहां पे slope देखना है, हमें आगे के कर्व के बारे में पता नहीं, मुझे इसी पोर्शन पे बात करना है। तो इस पोर्शन का जो ग्राफ का जो ये पोर्शन एग्जैक्टली इस straight line के पैरेलल है, तो ये straight line जितना एंगल बनाएगा उतना ही यहां पे slope डिफाइंड होगा। तो बताओ ये अल्फा क्या बता रहा? सर अल्फा तो बता रहा कि 90 से कम है। अब मैं अगर यहां पे टेंजेंट आके प्लॉट करूं, कहां पे जब बेटा, यहां पे, तो यहां पे एंगल और इस अल्फा से कम हो जाएगा। फील करने की कोशिश करिए, या फिर आप एक काम करिए, इसी को और एक्सटेंड करिए, बड़ा बनाइए, है ना, इसको और बड़ा बनाइए, ग्राफ को और बड़ा बनाइए, और बड़ा बनाइए। देखिए इस ग्राफ को मैंने मान लीजिए यहां पे बनाया है, यहां पे बनाया, देखिए थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा यहां पे बनाइए, थोड़ा ऊपर जाके बनाइए तो फील होगा, यहां पे बनाया। क्लियर है बेटा? अब बताओ ये एक्स एक्सिस से जो एंगल बना रहा है बीटा, अल्फा ज्यादा कि बीटा ज्यादा? सर अल्फा ज्यादा है, ये देखो ना स्ट्रेट है थोड़ा सा, ये झुक गया। तो जैसे जैसे हम यहां से यहां गए slope कम हुआ। और जब यहां पे हम टेंजेंट प्लॉट करेंगे यहां पे, तो exactly parallel to X axis है, मतलब यहां पे slope जीरो है, तो हम कहेंगे यहां पे slope कम होता गया और यहां पे क्या हो गया, जीरो। जब हम यहां पे आके टेंजेंट प्लॉट करें यहां पे, तो टेंजेंट प्लॉट करेंगे, देखा बेटा ये समझाने के लिए बस, आंसर निकालने के लिए मैं MRSTAR बताऊंगा, ये समझने के लिए बस। यहां पे एंगल बताओ कितना है? सर ये 90 से ज्यादा है। अगर ये एंगल 90 से ज्यादा है तो slope क्या हो जाएगा, निगेटिव, और निगेटिव में slope बढ़ता जाएगा। यहां पे टेंजेंट प्लॉट करेंगे तो देखिए ये वर्टिकल हो गया, तो लाइन वर्टिकल होता है तो slope बढ़ता है, तो निगेटिव में slope बढ़ता जाएगा, निगेटिव में slope बढ़ेगा, slope भी इंक्रीज इन निगेटिव। तो अगर यहां पे ढंग से हम सीरीज ही लिखें, जैसे पहले slope था यहां पे <clears throat> कुछ फाइव, फाइव से हुआ फोर, फोर फिर हुआ थ्री, टू, वन, जीरो।
वन और जीरो। देखिए ना, ग्रेजुअली धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है। एग्जांपल ले रहा हूं, slope की वैल्यू ले रहा हूं, टेन थीटा एक से ज्यादा हो सकता है। और फिर यहां पे धीरे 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 slope का मैग्नीट्यूड बढ़ता जा रहा है निगेटिव में, तो इसको लूंगा मैं minus one, minus two, minus three, minus four. तो इसको मैं क्या कह सकता हूं, निगेटिव में बढ़ने को हम डिक्रीज होना ही कहते हैं। हम यहां पे मैग्नीट्यूड की बात नहीं कर रहे, हम सिर्फ slope की बात कर रहे हैं। अगर कभी मैग्नीट्यूड पूछता है तो उसमें हम बाद में चर्चा करेंगे। अगर ये सिर्फ slope की बात कर रहा तो हम देखेंगे कि slope कंटिन्यूअसली डिक्रीज हो रहा है, slope कंटिन्यूअसली डिक्रीज हो रहा है। चिंता मत करो, मैं जोरदार तरीका बताऊंगा। इसी का उल्टा ग्राफ मैं अगर ऐसा बनाऊं तो बेटा यहां पे slope निगेटिव है, यहां पे जीरो है और यहां पे पॉजिटिव, तो आप कहेंगे slope कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है। अब हमें क्या इसी तरीके से टेंजेंट प्लॉट करके हर ग्राफ में देखना पड़ेगा? नहीं नहीं। जैसे मैं यहां पे ग्राफ बनाऊं ऐसा, यहां पे ग्राफ बनाऊं ऐसा, यहां पे ग्राफ बनाऊं <clears throat> किसी भी तरह का बना लो ऐसा, यहां पे ग्राफ बनाऊं ऐसा, इन सारे ग्राफ में बताओ सर, तो इन सारे ग्राफ में मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले उससे पहले मैं इस ग्राफ में आपको बता दूं, आपको किसी भी ग्राफ में टेंजेंट प्लॉट करके देखने की जरूरत नहीं है। तो सर कैसे देखेंगे? MRSTAR लगाएंगे। क्या कहता है MRSTAR? MRSTAR कहता है कि सिंपल एक रामलाल बनाओ, ये रोता हुआ रामलाल है, देखो इसका कर्व इससे मिला दिया, कैसा है ये? रोता हुआ रामलाल, और ये हंसता हुआ रामलाल। हंसता हुआ रामलाल हमेशा इसलिए खुश है क्योंकि उसका बढ़ रहा है, और रामलाल इसलिए लो रहा, रो रहा है क्योंकि इसका घट रहा है। तो कहीं भी कहीं भी किसी भी तरह का ग्राफ हो, अगर वो क्राइंग रामलाल है, क्राइंग कर्व है, तो उसका slope घट रहा होगा। क्या मैंने यही बताया कि इसमें slope घट रहा होता है? और मैंने ये बताया है कि इसमें slope बढ़ रहा होता है। अब फटाफट आइए यहां पे देखिए ये कैसा रामलाल है। तो सोचो यहां से यहां तक आधा ही शकल दिख रहा, लेकिन तुम्हें पता है ना कि ये शकल रोता हुआ है, मतलब slope घट रहा है। यहां पे शकल आधा दिख रहा, मतलब मुझे ये पता है कि हंसता हुआ रामलाल है। यहां पे शकल आधा दिख रहा, मतलब हंसता हुआ रामलाल है। यहां पे शकल आधा दिख रहा, बट ये रोता हुआ रामलाल है। आंसर आ गया। इसी को कहते हैं MRSTAR. लेकिन सर आपने ठीक समझाया, चलो ठीक है, हम slope निकाल लेंगे, लेकिन कभी मैग्नीट्यूड ऑफ slope की बात करता है तो हम कैसे देखेंगे बेटा? इसके लिए देखो, अगर सिर्फ slope पूछा ना तो हम ऐसे ही आंसर देंगे, हंसता हुआ और रोता हुआ रामलाल। लेकिन मैग्नीट्यूड ऑफ slope पूछेगा तो हम उसमें भी टेंजेंट नहीं प्लॉट करेंगे, ना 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 ना, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी भी नहीं, टेंजेंट तो कभी प्लॉट ही नहीं करेंगे। तो सर आंसर कैसे बताओगे बिना टेंजेंट प्लॉट किए हुए? मैं देखूंगा slope जीरो कहां हो रहा है बस। तुम बताओ इस पूरे ग्राफ में slope जीरो कहां है? Slope जीरो सर यहां है, यहां पे टेंजेंट प्लॉट, अरे राम राम, यहां पे टेंजेंट प्लॉट करेंगे और देखिए यहां पे slope जीरो आ रहा है। हाँ, मतलब पहले कुछ था, और पहले slope कैसा था सर? पहले slope पॉजिटिव था, देखो ना पॉजिटिव है, मतलब पॉजिटिव से जीरो हो गया, मतलब कम हुआ, मैग्नीट्यूड कम हुआ।
पहले हमने देखो <coughs> इतनी ये भी नहीं देखना, सॉरी I am, मैं थोड़ा सा आ, गलत डायरेक्शन में चला गया, I am sorry. यहां पे slope जीरो हुआ, क्या पहले भी जीरो था? नहीं, पहले कुछ था, पहले कुछ था ना, निगेटिव था पॉजिटिव था, हमें देखना ही नहीं, पहले कुछ था कि नहीं था ये बता। सर कुछ था, अब जीरो हो गया मतलब कम हुआ। <laughs> मैग्नीट्यूड ऑफ slope देखने के लिए सिर्फ जीरो देखेंगे, एकदम मोक्ष की प्राप्ति दिला दूंगा तुम्हें, एकदम चरम सुख की अनुभूति होगी तुम्हें। अभी देख, ऐसा ग्राफ कहीं बना दिया मैंने, ऐसा बना दे, कुछ भी बना दे, डजंट मैटर, कुछ भी बना, बता इसका slope जीरो कहां पे होगा? जहां पे खींचा हुआ tangent parallel to x axis हो जाएगा। तो यहां पे tangent parallel to x axis हो गया, मतलब यहां पे slope जीरो है। अच्छा, इससे पहले कुछ होगा प्लस या माइनस, हमें तो मैग्नीट्यूड देखना है, तो प्लस माइनस क्यों देखूंगा? कुछ था अब जीरो हो गया, मतलब slope घटा है, मतलब मैग्नीट्यूड ऑफ slope घटा है। slope नहीं बोल सकते बेटा, magnitude of slope, magnitude of slope क्या हुआ है? कम हुआ है। बताओ जोरदार समझ आया कि नहीं आया? तो ये बेसिक जो नीट के लेवल में आपको physics में ग्राफ बनाने होते हैं, तो उसका ये एक रैपिड रिवीजन था straight line एंड parabola के ग्राफ का। ठीक है, धन्यवाद।